हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। Look at several examples of rational number in the form of p by q और q must not equal to 0। उसने क्या कहा है, हमने कुछ एग्जाम्पल्स लेने हैं जो कि p by q की फॉर्म में और q हमारा 0 नहीं होना चाहिए। और क्या कंडीशन गिवन है, where p and q are integers with no common factors other than 1। P और q को हमेशा इंटीजर लेना है और P, P और Q का कोई भी कॉमन फैक्टर हमारा नहीं होना चाहिए। ओनली वन कॉमन फैक्टर हो सकता है, वो तो सभी का होता है। And having terminating decimal representation, और वो टर्मिनेटिंग भी होना चाहिए, मतलब उनकी डेसिमल जो एक्सपेंशन आए वो क्या होनी चाहिए, टर्मिनेटिंग होनी चाहिए। Can you guess what property Q must satisfy? तो जो हमारा डिनोमिनेटर में क्यू होगा तो उसके अंदर क्या प्रॉपर्टी होगी वो हमने यहाँ पे गैस करनी है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल लेते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में। एग्जाम्पल ले लिया मैंने जैसे टू बाई फाइव, अपने पास से कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो आप। जैसे टू बाई फाइव लिया, देखो टू और फाइव क्या है हमारे इंटीजर्स हैं, क्यू हमारा जीरो भी नहीं है और इन टू और फाइव का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। अब इस पे देख लेते हैं हम क्या ये टर्मिनेटिंग है या नहीं है। टू को अगर मैं फाइव से डिवाइड करता हूं तो क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा। टर्मिनेटिंग भी है, कंप्लीट डिवाइड हो गया। कोई और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे थ्री बाई टू ले लिया, थ्री को टू से डिवाइड किया तो आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, ये भी हमारी कंडीशन सेटिस्फाई है। कोई और ले लेते हैं, जैसे मान लिया हमने ले लिया सेवन बाई एट ले लेते हैं, सेवन को एट से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव, ये भी टर्मिनेटिंग आ गया। कोई और एग्जाम्पल ले लेते हैं, सेवन बाई टेन ले लिया, सेवन बाई टेन क्या हो जाएगा हमारा, जीरो पॉइंट सेवन आ गया। क्लियर है? तो हमने कुछ एग्जाम्पल ले लिए यहाँ पे, कोई और भी ले सकते हो, आपके मन में कोई भी जो एग्जाम्पल आए वो देखो, बट टर्मिनेटिंग होना चाहिए और कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। ठीक है, वन बाई टू ले लो, वन को टू से डिवाइड करेंगे जीरो पॉइंट फाइव आ गया, वन और टू में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। क्लियर है? तो ऐसे एग्जाम्पल्स ले लिए हमने। अब यहाँ पे इन एग्जाम्पल से हमारा क्या रिजल्ट निकल के आया कि जो हमारे जो डिनोमिनेटर है ना, ये जहां पे मैं मार्क कर रहा हूं ये वाले, इन डिनोमिनेटर्स के अंदर क्या कॉमन लगा आपको ये बताना है। क्या गेस कर सकते हैं यहां से। हमने यहां पे पता है क्या गेस किया, देखो Q must contain factors of, किस किस के फैक्टर्स दिख रहे हैं आपको डिनोमिनेटर में। देखो फाइव में फाइव है, इसमें टू है, इसमें भी टू है, ये भी टू का फैक्टर है, ये भी फाइव और टू का फैक्टर है। तो हमेशा डिनोमिनेटर के जो फैक्टर होंगे ना फाइव और टू की फॉर्म में ही होंगे। यही हमने यहाँ पे गेस कर लिया। Q must contain factors of two और फाइव और बोथ।
या तो अकेले टू के फैक्टर होंगे या फाइव के होंगे या फिर दोनों के हो सकते हैं। अब देखो टेन है, टेन किस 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 के फैक्टर हैं, टू मल्टीप्लाई फाइव, टू और फाइव का फैक्टर है। एट है, इसको क्या लिख सकता हूँ, two multiply two multiply two, two two जा फोर टू जा एट, तो टू के फैक्टर आ रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे तो टू ही है, ये भी टू है, ये फाइव अकेला है, तो फाइव और टू की फॉर्म में ही हमारा डिनोमिनेटर आ रहा है। तो हमने यही यहाँ से गैस कर लिया कि जो हमारा क्यू है वो must be factor of two होगा या फिर फाइव होगा या दोनों का होगा। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नेक्स्ट बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर क्या है, write three numbers whose decimal expansions are non terminating और नॉन रिकरिंग। मतलब यहां पे हमने ऐसे तीन नंबर लिखने हैं जिनकी डेसिमल एक्सपेंशन क्या हो, नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रिकरिंग हो, मतलब बार बार रिपीटिशन ना हो। मतलब हमने यहां पे इरेशनल नंबर लिखने हैं। अब इरेशनल नंबर्स कौन से होते हैं हमारे, पाई है, पाई की वैल्यू देखें तो क्या होगा, three point one four one five something, ऐसे चलते जाओ चलते जाओ, कहीं पे भी रिपीटिशन नहीं होगी और हमारा जो नंबर है ये क्या आ गया, नॉन टर्मिनेटिंग होगा और नॉन रिकरिंग होगा। अब रिकरिंग का मतलब क्या होता है, जैसे मान लिया लिख दिया जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, ऐसे भी तो लिख सकते हैं, बट यहाँ पे देखो सिक्स रिकरिंग हो रहा है, रिकरिंग मतलब जीरो पॉइंट सिक्स का बार लिख सकता हूं मैं। तो नॉन रिकरिंग का मतलब जिसके ऊपर बार ना आए। तो पाई की वैल्यू three point one four one five कहां तक भी डिवाइड करते जाओ, कैलकुलेटर में करके देखना, कहीं पे भी रिपीटेशन नहीं होगी। तो ये क्या आ गया हमारा, नॉन टर्मिनेटिंग भी हो गया, नॉन रिकरिंग भी हो गया। क्लियर है। अंडर रूट टू है, इसका अंडर रूट टू का वैल्यू क्या होगा, one point four one four two one three something, ऐसे करके चलता जाता है चलता जाता है, कितनी भी डिवीजन कितनी भी वैल्यू यहाँ पे लिख सकते हैं, कहीं पे भी रिपीटेशन नहीं होगा। अंडर रूट थ्री है, one point seven three two zero five zero something ऐसे वैल्यू आती है, चलती जाएगी चलती जाएगी। ये भी क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन रिकरिंग है, कहीं पे बार नहीं लग सकता। अंडर रूट फाइव है, ये भी क्या आ जाएगा, two point two three six zero, ऐसे चलता जाएगा चलता जाएगा। और भी वैल्यूज हो सकती हैं, जैसे zero point one five zero, one five double zero, one five triple zero. देखो एक एक जीरो बढ़ती जाएगी, बार नहीं लगेगा, मतलब रिपीटिशन नहीं हो रही है किसी चीज की, ठीक है। और क्या हो सकता है, zero point one zero, one double zero, one triple zero, one four times zero, one five times zero, ऐसे चलता जाएगा चलता जाएगा, सेम डिजिट्स बार बार रिपीट नहीं होंगी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे हमारे non terminating non recurring numbers. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं, कोई भी लिख सकते हैं रूट की फॉर्म में। नेक्स्ट बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट की।
क्वेश्चन नंबर एट के अंदर क्या गिवन है हमें, find three different irrational numbers between the rational number five by seven and nine by eleven. हमने क्या करना है, फाइव बाई सेवन और नाइन बाई इलेवन के बीच में three different irrational number find out करने हैं। तो कैसे किया जाए? अब रेशनल नंबर्स के बीच के रेशनल नंबर फाइंड आउट करने होते तो हम क्लास एट्थ में सीख के आए हैं, बहुत ईजी होते थे। अब इरेशनल नंबर कैसे फाइंड आउट करेंगे? बिल्कुल ईजी है ये भी, कोई डाउट नहीं है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। अभी देखते हैं कैसे कर लेंगे। सबसे पहले फाइव बाई सेवन है, फाइव बाई सेवन को आप डेसिमल एक्सपेंशन में चेंज कर लो। तो फाइव को हमने क्या करना है, सेवन से डिवाइड, तो जीरो आ जाएगा क्योंकि फाइव छोटा है। तो अब यहाँ पे जीरो आ गया, सेवन सेवन जा क्या आ गया यहाँ पे फोर्टी नाइन, रिमाइंडर क्या आ गया वन, फिर जीरो आएगी, सेवन वन जा सेवन थ्री, फिर जीरो लेंगे, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फिर क्या रिमाइंडर आ गया टू, फिर जीरो लेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, फिर क्या रिमाइंडर आ गया सिक्स, फिर जीरो लेंगे, सेवन एट जा आ जाएगा हमारा फिफ्टी सिक्स, रिमाइंडर क्या आ गया फोर, अब क्या लेंगे फिर जीरो लेंगे, सेवन फाइव जा क्या आ गया हमारा फोर थर्टी फाइव, रिमाइंडर क्या आ गया फाइव। अब देखो रिमाइंडर फाइव आया, न्यूमरेटर भी फाइव है, तो यहाँ के बाद दोबारा से ये डिजिट्स जो है रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जहाँ पे हमारा रिमाइंडर न्यूमरेटर जैसा ही आ जाए, सेम आ जाए, तो वहां से रिपीटेशन दोबारा स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा फाइव बाय सेवन की जो डेसिमल एक्सपेंशन आई है zero point seven one four two eight five का बार। क्लियर। उसके बाद हमारा क्या है नाइन बाई इलेवन है, नाइन बाई इलेवन को डेसिमल एक्सपेंशन में चेंज कर लो, नाइन को इलेवन से डिवाइड करेंगे जीरो पॉइंट जीरो लेंगे, इलेवन एट जाए एट्टी एट, रिमाइंडर बच गया टू, जीरो लेंगे, इलेवन की वन जा इलेवन वन जा इलेवन, फिर रिमाइंडर आ गया नाइन। अब देखो नाइन आ गया, नाइन ही न्यूमरेटर में था तो छोड़ दो। अब यहाँ पे रिपीटेशन स्टार्ट हो जाएगी, बेशक करके देख लो। तो हमारा नाइन बाई इलेवन का डेसिमल एक्सपेंशन जो आया वो आया जीरो पॉइंट एट वन का बार। इनके बीच की वैल्यू निकालनी थी हमने, यहाँ पे देखो जीरो पॉइंट सेवन वन है, यहाँ पे जीरो पॉइंट एट वन है, तो क्या करो इनके बीच की वैल्यू ले लो, सेवन वन से आगे क्या आएगा seven two seven three seven four seven five, जो आपका दिल करे वो लिख लो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा between five by seven and nine by eleven. Five by seven क्या था हमारा zero point seven one four two eight five था, इससे आगे वाली वैल्यू, तो जीरो पॉइंट सेवन वन की जगह लिख दो seven two four two eight five बना दो, जीरो पॉइंट सेवन थ्री कोई भी डिजिट लिख दो थ्री टू फाइव, जो भी आपका दिल करे, zero point seven four two eight seven six, zero point seven five one two three four, zero point seven six one three four five, कुछ भी बना दो, आपकी मर्जी है।
पॉइंट सेवन वन से ज़्यादा होना चाहिए, पॉइंट एट वन से कम। तो ये सारी वैल्यू देखो पॉइंट सेवेंटी वन से पॉइंट एट्टी वन के बीच में ही तो है, तो ये सारे क्या हो जाएंगे हमारे पॉसिबल आंसर्स। बिल्कुल इजी था, डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड आउट की दोनों की, उनके बीच के नंबर लिख दो, आंसर हमारा आ जाएगा। I hope question number eight आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन की स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। Classify the following numbers as rational और इरेशनल। यहां पे क्या करना है, कुछ नंबर्स गिवन है, उनको हमने रैशनल और इरेशनल नंबर की फॉर्म में बताना है कि कौन सा रैशनल है कौन सा इरेशनल। अब इसके लिए तो आपको एक बार इंट्रोडक्शन वीडियो देखनी पड़ेगी, क्योंकि इंट्रोडक्शन के अंदर ही मैंने अच्छे से डिफाइन कर रखे हैं रैशनल और इरेशनल नंबर। यहाँ पे भी बताऊंगा, बट आपको इंट्रोडक्शन वीडियो हर एक चैप्टर की अच्छे से क्लियर कर लेनी चाहिए, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है इंट्रोडक्शन। वो क्लियर हो जाएगा तो आपको डाउट बिल्कुल नहीं आएंगे। अभी बात कर लेते हैं हम रैशनल और इरेशनल नंबर की। तो पहली चीज क्या होती है, रैशनल नंबर वो नंबर होते हैं जो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, ठीक है। इरेशनल नंबर वो होते हैं जो पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं होते हैं। दूसरी बात, रैशनल नंबर हमारे टर्मिनेटिंग होते हैं, मतलब उनकी डिवीजन बंद हो जाती है, बार बार रिपीट नहीं होती रहती, ठीक है, या फिर उनके ऊपर बार आ जाता है, वो हमारे रैशनल नंबर होंगे। और इरेशनल नंबर क्या होते हैं, रिकरिंग होते हैं, मतलब बार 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 डिवीजन करते रहो करते रहो करते रहो, वैल्यू बार बार आती चली जाती है, रिपीटिशन ऑफ डिजिट्स नहीं होती है, उनको कहते हैं इरेशनल। अभी देखते हैं, सबसे पहले हमारा अंडर रूट ट्वेंटी थ्री। अब अंडर रूट ट्वेंटी थ्री है, इसका तो कंप्लीट रूट भी नहीं होता, नहीं होता तो ये क्या हो जाएगा हमारा इरेशनल नंबर। अंडर रूट की फॉर्म में अगर कोई भी नंबर हो ना, पहली बात तो वो इरेशनल होगा। दूसरी बात आपने क्या चेक करना है, अगर उसका कंप्लीट रूट हो जाए, जैसे ये अंडर रूट फोर होता तो अंडर रूट फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, टू लिख सकता हूँ, तो अब ये रैशनल नंबर होगा। अगर किसी का रूट ना निकले तो वो इरेशनल नंबर होगा। क्लियर है? तो यहाँ पे क्या हो गया, इरेशनल। सेकंड पे पार्ट पे चलते हैं, under root twenty two twenty five. Two twenty five का तो रूट होता है फिफ्टीन, ठीक है, तो फिफ्टीन रूट आ गया इसका, तो ये क्या बन जाएगा, रैशनल। अब आपको समझ में आ गई होगी बात। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट पे क्या है, zero point three seven nine six, यहाँ पे छोड़ दिया उसने, कुछ आगे ना तो डॉट आया हुआ है, ना कहीं बार है, ना कुछ है, तो मतलब कंप्लीट डिवीजन हो गई है, तो इसको क्या लिख देंगे, रैशनल नंबर। क्लियर है? नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट पे चलते हैं, seven point four seven eight four seven eight, इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे एक तो डॉट डॉट आ गई, इसका मतलब क्या है, ये इरेशनल नंबर होगा। बट आपको एक चीज ध्यान रखनी है, देखो four seven eight four seven eight, बार बार four seven eight four seven eight आता रहेगा, तो मैं इसको लिख सकता हूँ सेवन पॉइंट फोर सेवन एट का बार, मतलब फोर सेवन एट की रिपीटिशन हो रही है। अब रिपीटिशन हो रही है तो ये बन जाता है हमारा रैशनल नंबर।
क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं फिफ्थ पार्ट क्या है, 1.101001, फिर 301, फिर 4 टाइम्स 01, इस तरीके से नंबर है। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे तो रिपीटिशन हो ही नहीं रही है हमारी कहीं पे भी, यहाँ पे एक जीरो है, फिर टू जीरो, फिर थ्री जीरो, फिर फोर जीरो, फिर फाइव आ जाएंगी, सिक्स आ जाएंगी, ऐसे आते चली जाएंगी, तो बार तो हम लगा ही नहीं सकते। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, इरेशनल नंबर। समझ में आ गई बात आपको? जिस पे बार लग जाए वो रैशनल नंबर, जिस पे बार लगना पॉसिबल नहीं हो वो इरेशनल नंबर। क्लियर? रूट की फॉर्म में होगा, जिसका कंप्लीट रूट ना निकले इरेशनल, कंप्लीट रूट निकल जाए रैशनल। डॉटेड फॉर्म में ना दे रखा हो तो रैशनल, डॉटेड फॉर्म में दे रखा और रिपीट बार ना लगे तो इरेशनल। क्लियर है? कोई डाउट नहीं होगा अब आपको इस क्वेश्चन में। कोई भी डाउट अगर लगे तो कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों को आप नेक्सा क्लासेज के बारे में बताइए और मैं आपका सपोर्ट करता रहूँगा, और आपके एग्जाम से रिलेटेड भी आपकी इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे आती रहेंगी। Thank you student for your love and support for this channel. Thanks.